नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस हथेली का एक आंशिक विश्लेषण करने जा रहे हैं धन त्रिभुज के बारे में। कई भ्रांतियाँ हैं, करते हैं एक प्रयास उन भ्रांतियों को दूर करने का। तो राहु पर्वत पर ये धन त्रिभुज बना है भाग्य रेखा के सहयोग से, मस्तक रेखा के सहयोग से और बुद्धि रेखा के सहयोग से। अगर ये तीनों रेखाएँ स्पष्ट हों, गहरी हों, निर्दोष हों, तो ये धन त्रिभुज जातक को धनवान बनाता ही है। कई लोगों का, कई विद्वानों का मत है कि धन त्रिभुज धन नहीं देता, केवल आदमी को मनी मैनेजमेंट स्किल देता है। दूसरे जातक के आसपास लाभ की संभावनाएँ, धन के स्रोत बने रहते हैं। बस जरूरत होती है उनको भुनाने की। लेकिन अगर राहु पर्वत के गुणों का, कारकों का विश्लेषण किया जाए तो निश्चित हो जाता है कि राहु पर्वत पर बना त्रिभुज जातक को धनवान अवश्य बनाता है। राहु के कारक इंटेलिजेंस, कंसंट्रेशन, सडननेस, और इसका विशेष मतलब धन से भी होता है, इसका मतलब चालाकी चतुराई से भी होता है। केवल इंटेलिजेंट नहीं, साथ में क्लेवर भी। तो अगर आपका राहु पर्वत ना दबा हुआ है, ना ओवर डेवलप्ड, जस्ट फ्लैट, और वहां पर त्रिभुज बन जाए और भाग्य रेखा, मस्तक रेखा और बुध रेखा बिल्कुल निर्दोष, तो जातक के जीवन में धन आएगा ही आएगा, निश्चित हंड्रेड परसेंट। आज जातक जितना भी संघर्ष कर रहा हो, लेकिन आने वाला कल उसका है, वह धनवान और संपन्न बनेगा ही बनेगा।
और उसके धनवान बनाने में उसकी बुद्धिमत्ता, उसका भाग्य और उसका व्यापारिक कौशल एक प्रमुख भूमिका निभाएगा। और राहु के कारक इंटेलिजेंस, कंसंट्रेशन, क्लेवर्टी, सडननेस जातक को खूब धन के अवसर प्रदान करेंगे। जातक सब कारकों को अवेल करते हुए ज़िंदगी में खूब तरक्की करेगा, खूब धन कमाएगा। लेकिन इस धन त्रिभुज के अंदर भी कई विशेष अद्भुत संयोग बनते हैं जो जातक को धनवान बनाते हैं। मान लीजिए जीवन रेखा से ऑफशूट निकला और आपके मनी ट्रायंगल को काट दिया, या भाग्य रेखा से एक शाखा निकली और मस्तक रेखा से मिल गई, अब मनी ट्रायंगल के अंदर एक ट्रायंगल बन गया। इस पर संकेत कि ऐसा जातक अपनी मेहनत से कमाए हुए पैसे, हार्ड अर्न मनी, उसमें से कुछ धन संचय करने में कामयाब हो जाता है। बहुत शुभ। ऐसे ही इस मनी ट्रायंगल के अंदर अगर एक स्पष्ट क्लियर स्टार दिखाई दे तो बहुत ही शुभ, जातक का धनवान बनना निश्चित। ये स्टार संकेत दे रहा है कि जातक को धन लाभ होगा, बड़ा धन लाभ होगा और अचानक ही बड़ा धन लाभ होगा। और एक बार नहीं होगा, जीवन में बार बार होगा, पाँच छह बार तो कम से कम होगा ही होगा। तो हथेली पर मध्य में राहु पर्वत पर उभरने वाला ये त्रिभुज जातक को धनवान बनाता ही है, निश्चित हंड्रेड परसेंट। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, शुक्रिया।